हेलो गैस केसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फीर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस के टेक्नो पोवा 5 प्रो फोन को आप लोग केसे स्वीच ओफ कर सकते हो अगर आपके पास एक टेक्नो पोवा 5 प्रो फोन है और इस फोन को अगर आपको switch off करना है normally power button पे जो है normally long press करने से switch off का option आ जाता है लेकिन अगर आपके phone में power button पे long press करने से switch off का option नहीं आ रहे है यह आपका power button खराब हो चुग है तो कैसे आप लोग without power button अपने phone को switch off कर सकते हो गाइस तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पासा नाए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए तो चलिए गाइस वीडियो को start करते हैं स्वीच ऑप करने के लिए आपको सबसे पहले जाना है अपने इस phone के settings में settings में जाने के बाद थोरा सा नीचे स्क्रोल डाउन करेंगे तो आपको एक option दिखने को मिलेगा इस special function का तो इस special function के option पे क्लिक कर दीजिए क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रोल डाउन करेंगे तो accessibility का option मिलेगा तो इस accessibility के option पे क्लिक कर दीजिए क्लिक करती accessibility menu का option आएगा तो इस accessibility menu पे क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद accessibility menu shortcut का एक option आएगा तो इस option को आपको on करना है अन कनने के लिए switch पे click करेंगे allow का option है एक अलाओ पे click करेंगे go to it का option है गो टीट पे click कर देंगे ऐसा करती यह जो option है वो on हो जाएगा और यह option on होती है आपको यह पर जो है screen में shortcut button देखने को मिलेगा तो यह shortcut button पे आपको click करना है क्लिक करती power का option है गा पावर पर क्लिक करेंगे तो देख सकते आप सुइच आप का अप्षिन आ गए आपर से विडाउट पावर बटन पर क्लिक की अपने फोन को आप लोग सुइच आप कर सकते हो और यह जो शॉटकर बटन है गईस सारी ही एप्लिकेशन में काम करते हैं आप लोग कई से भी बिरूर से कर लिजिए मिलते ही कर लेक्ट नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई